नमस्ते, मैं NARENDRA DUBEY CPCT paper series में आज हम 2018 फरवरी का पेपर देख रहे हैं, जिसके दो पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड हैं और ये तीसरा पार्ट है। तो स्टार्ट करते हैं। एक प्रिंटर रेजोल्यूशन निर्धारित करने के लिए खाली स्थान मापन का उपयोग किया जाता है, तो ये डीपीआई का यूज़ करते हैं हम, डॉट पर इंच। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंटेनर की भांति कार्य करता है जिसमें आप फाइलों को स्टोर कर सकते हैं? तो ये फोल्डर है। अगला प्रश्न है, नोटपैड का उपयोग करके बनाई गई एक फाइल खालिस्तान एक्सटेंशन के साथ संग्रहित होती है, तो ये होती है dot T X T, notepad की फाइल डॉट टी एक्स टी। अगला प्रश्न है, खालिस्तान एक पैकेज है जिसका प्रयोग प्रिंटिंग प्रेस में किया जाता है, तो ये पेज मेकर एक पैकेज है जिसका उपयोग आप प्रिंटिंग प्रेस में करते हो। कम, अगला प्रश्न, कंप्यूटर प्रोग्राम या सिस्टम में त्रुटि को खालिस्तान कहा जाता है, तो बग, बग कहा जाता है इसके लिए। अगला प्रश्न है, सामान्यतः शब्द मेमोरी किसके लिए प्रयोग होता है? तो ये स्टोरेज के लिए प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इंसर्शन पॉइंट से पहले एक शब्द को डिलीट करने के लिए खालिस्तान कुंजी संयोजन का उपयोग किया जाता है, तो कंट्रोल प्लस बैक स्पेस का उपयोग करते हैं इसके लिए। एम माई एस क्यू एल के डेटाबेस से डेटा प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो ये सिलेक्ट कमांड का प्रयोग किया जाता है यहाँ पर। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर द्वारा समझी जाने वाली लैंग्वेज खाली स्थान है, तो ये है मशीनी लैंग्वेज जिसको जीरो और वन बोलते हैं आप, जिसको जो कि बाइनरी डिजिट्स कहलाती हैं। अगला प्रश्न है, हार्डवेयर डिवाइसें ऐसी गैर आवश्यक डिवाइसेस होती हैं जो मेन कंप्यूटर सिस्टम का हिस्सा नहीं होती और अधिकांश तौर पर बाद में सिस्टम से जोड़ी जाती हैं, तो उनको पेरिफेरल्स कहा जाता है। जैसे आपका कीबोर्ड जुड़ा हुआ है लैपटॉप में और आपने प्रिंटर जोड़ दिया, यूपीएस जोड़ दिया, माउस जोड़ दिया और प्रोजेक्टर जोड़ दिया, ये सारे जो आप एक्स्ट्रा जोड़ते हो, these are a peripheral devices. अगला प्रश्न, एक प्रारूपी नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण पावरफुल कंप्यूटर कौन सा होता है? तो वो होता है नेटवर्क सर्वर। अगला प्रश्न है, एक प्रोग्राम, एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके माध्यम से रो और कॉलम की संख्याओं की गणना की जा सकती है, उसको हम स्प्रेडशीट बोलते हैं और रो कॉलम जहाँ मिलते हैं उसको हम सेल बोलते हैं। जब आप एक स्पेलिंग और ग्रामर चेकर को एक्टिवेट करते हैं तो यह गलत स्पेलिंग वाले शब्द को डायलॉग बॉक्स में प्रदर्शित करता है और ये सही है। और आज के लिए इतना काफ़ी है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरा उत्साहवर्धन करते रहें। धन्यवाद।